मेरे दोस्तों, मेरी भेनों, मेरे भाईयों, मेरे बुज़रों को अस्सलाम अलेकुम जिये भोटो मेरे दोस्तों, आज हाली में इस लाडले के फटे में धोलों ने हमें फिर ललका रहा है में फटे ढोलों को और लाडले को बता देना चाहता हूँ कि हम इनके ये बनाएवे हटकंदों से नहीं डरते हमने पहले भी इन हटकंदों का मुकाबला किया है और अब भी करेंगे और जहां तक रासवाल बिलावल का, वो बेनजिर भोटो का और मेरा बेटा है उसको उसको तुम क्या डराओगे और क्या करोगे ये जितने भी हैं इन सब को पीपल्स पार्टी हम अकेले ही मूदेंगे और किसी पार्टी की इतनी हमत नहीं है मगर मेरे ज्याले की इतनी हमत है कि हम इनका मुकाबला करें और इनने अब तक दिया क्या है मैंने पहले भी क्या है कि सो दिनों में मैंने भी भी काट दे दिया था सो दिनों में मैंने कीमतें बढ़ा दी थी वीट की मैंने सो दिनों में आपको 73 कॉंसिटूशन का काम कर दिया था इनने सो दिनों में कुछ किया ही नहीं है मैंने मुझे शर्फ से को नोकरी से निकाल दिया था उसको प्रेजिदेंसी से निकाल दिया था ये कहते हैं कि सो दिन बहुत कम है तो काम करने जानता हो उसके लिए बहुत है जिसको आता ही कुछ नहीं उसके लिए बहुत है तो इन सब के और इन सब के ढोल खुले हुए हैं सवाय टीवी पे बक्वास करने के और इनको कुछ नहीं आता और हम इनसे हम इनसे मुकाबला करेंगे और जमूरी तरीकों से मुकाबला करते हुए ठपे मार के दुबारा इनस यह एलेक्शनेट जीतेंगे यह चल नहीं सकते इसे चलाई नहीं जाएगी यह हकोमत नहीं कर सकते यह पाकिस्तान को नहीं चला सकते मेश्जच को नहीं संबाल सकते हाके हलाके इनको बड़ी मदद मिली है दुनिया के दोस्तों से पर शक हम कभूल करते हैं मिलनी भी पाकिस्तान को कोई मदद करता है तो हमें कोई उस पे इतराज नहीं है मगर उसके बावजूद इन से चलाया नहीं जाएगा उसके बावजूद इन से चलाया नहीं जाएगा तो आप सब दोस्तों का एक वार दुबारा यहां जमा होके यह बता देना कि हम सब भुटों हैं हम सब लड़ने के लिए त्यार हैं ये हमारे लिए फखर की बात है ये मैं उनको बताता हूँ उनको समझ नहीं आता ना वो देख सकते हैं ना वो सुन सकते हैं ना वो बोल सकते हैं मैं पहले भी कहा है कि इनके पास कोई सोच नहीं, कोई समझ नहीं, इन्शालला इनका मुकाबला करेंगे, कोटों में भी करेंगे, वैसे भी करेंगे, जहां यह आएंगे, वहां हम लड़ेंगे, जिस से शुरू करेंगे, वहां से हम खतम करेंगे, तो जिस तरीके से इनने आना है, हमें कोई वस जीएब भर्टर